कि आज के दिन मैं यह बताया क्योंकि आज जो है 13 जून 2018 आज मेरा बर्डे है इसलिए मैंने यह बताना सही समझा थो आप लोग को मैंने बताया मैं हुशायन आज का वीडियो थोड़ा स्पेशल होने वाल है यह जो वीडियो है इस पर मैं कोई प्रोटेक्टर रीओ नहीं करूंगा कुछ भी टिक्स टिप्स कुछ भी नहीं बताऊंगा वीडियो इस वीडियो में आप लोग को मेरा स्टोरी बताऊंगा कि मैंने ऐसे मतलब ग्रोव हुआ एंड एवरिफिंग मैं आप लोगो बताऊंगा इस वीडियो को मैं कुछ पर्सनल भी बताऊंगा तो गईस आप लोगो को मेरे उपर इंटरेस्ट है तो आप लोग भी देखना चाहते हो एंगा इस यह वीडियो थोटा लंभा भी होने बाला है क मतलब मैं बहुत ही छोटा चोटे हुमर से यूटूब वीडियो देखता था बहुत ही पहले से तो मुझे यह सब चीज जो है मुझे बहुत ही एट्रेक्ट करता है और मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं भी यह बनाऊगा क्योंकि यह मुझे बहुत ही प्रॉफेशनल लगत यह मैंने एक फ्रेंड्ड से भी पूँचा था कि यूटूब में वीडियो कईसे डालते तो इनों ने एच्कों कहा था कि यूटूब में वीडियो डालने के लिए बहुत मतलब लाइसन्स की ज़रुद हा था तो मैंने सुचा है यह ब़ुत कुच होगा तो meg नहीं कर सकते मतलब जिन लोग के पास लाइसेंस नहीं है यह लोग नहीं कर सकते 2016 में मेरा एक्सिडेंट हुआ बाइक आक्सिडेंट हुआ तो मेरा पैर तूट गया था पैर को पर प्लाश्टर था यहां पर आप लोग देख सकते एक मार्क है तो यहां से पुरा फैक्चर हो गया था पुरा मेरा पैस एंड लीफ सब कुछ फैक्चर हो गया था यहां पर भी स्टीचेज भी था तो तब मेरा वेड्रेस था फोर फाइब मंत के लिए तो मैं तभी बहुत यूट्यूब वीडियो देखता था तो आपको पास सिर्फ मतलब जिस चीज के ऊपर आप लोग बता रहे हो जिस चीज के ऊपर आपका कॉंटिन इस पर थोड़ा नॉलेज होना चाहिए मैं यूट्यूबर को देखा कि कैसे यूट्यूब चैनल करते उन लोग के वीडियो देखके मैंने यूट्पर चैनल क्रेट किया तो तब में दिखा हुँँगा ग्रीके सामना के थि क्योंक्ति ए apply मुझे फॉर्षस्ट फॉल तो मुझे फिंदी बिल्कुल भी नहीं आता था पहले जब से मैं यूटूब चैनल बनाना स्टर्ट से में जैनल की यूटूबर हुटर बनाया उससे पहले मैंने इतने मिले estimular भी नहीं बोला बट अभी जो है बहुत ही फ्लुएंटली बोल सकता हो हिंदी कैम्रे के सामने के सामने मुझे बूलना भी नहीं आता था मैं बहुत ही नर्वस हो जाता था पहले तो मैंने एक चैनल बनाया था DIY चीजे मतलब जैसे कि होता है ना बहुत सारे YouTube चैनल आप लोग यूट्योब में तो अभी मैं घर पे बैठा रहा था था पैर पे प्लास्टर था तो कई पड़े भी नहीं जा सकतो घर पे बैटे बैटे वह मेरे मोबाइल से तो मेरे यह यह मोबाइल था तब यह है रेटमी का 1-6000 का मोबाइल है तो इसके यह कैमरा को ऑलेडि अच्छा बट उसमें भी चार बर मैंने देखा होगा और एक बर कोई दूसरे ने देखा होगा तो ऐसे ही विज था तो मैं जो मुझको लागा कि यूट्यूब पे यार वीडियो डाल सकता है हर कोई वीडियो सबका नहीं आता है उसके लिए बहुत कुछ मदब प्रॉपेशनल चीजो की जरूरा थे तो मैंने बहुत सारे वीडियो डाल दिया उसमें इसका 30-40 वीडियो चीजे बना बना के डीसी मोटण वगड़ा खरेद के बहुत सारे चीजे खरेद के मैंने कई प्रोजेक्ट बनाया एंड यूट्यूब पे डाल दिया अट मॉबायल से एडिट करके तो मुझे लगा कि यार नहीं होगा तो उसके बाद मेरा वो चैनल जो था कुछ रिजन के बज़ए से मुझे पता नहीं था क्या रिजन था वो चैनल यूटूब ने टर्मिनेट कर दिया यूटूब से वो चैनल गायव हो गया अचानक से तो मैंने सोचा कि यार यह सब यहां पर रहता हूँ यहां पर सब कुछ अवलेबल नहीं है मतलब कुछ साल पहले तो फ्लिपकर्ट अमजोन का डेलिवरी भी यहां पर अवलेवल नहीं था ऐसे जगह पर मैं रहता हूँ तो यहां को मुझे मैं यूटूब पर वीडियो देखता था बहुत से चीजों का यासे कि हेर कलरिंग, स्ट्रेटिंग, हेर स्टाइलिंग तो बहुत सारा वीडियो एंट ड्रेसिंग सब चीजों पर वीडियो देखता था पर इंदिया पर हिंदी लेंगवज में मुझे एक भी कॉंटेंट डिखाई नहीं दिया तो मैंने सोचा कि हिंदी में कोई वीडि बहुत से लोग है इंडिया में वीडियो दालता है कि यह ब्लू कलर, पिंक कलर, ग्रीन कलर, बहुत सी कलर, केरेटें, स्मूथ बिंग, स्ट्रेटिंग, कैसे करना है, कौन सा प्रोडाट यूज करना है, कहां से खरीदना है, यह सब कोई भी नहीं बता था है, बट आपको मतलब आप सेलोन पर करने जाओगे, तो सेलोन वाल आप से लूट लेता है, क्यूंकि एक से देर दो हजार रुपे तो लेही लेगा, बट आप घर पर करोगे तो पांसर रुपय में आराम से हो जाएगा, पांसर से भी कम है, क्योंकि पांसरो का पेकेज लोग है, तो वो य में इंटेरेश है तो यह सब यह content बना एंड हिंदी में बना बट मुझे तब हिंदी बिल्कूल भी नहीं आता था था हिंदी मेरा बकवास था तो मैंने सुचा कि हिंदी में कैसे बोलूँगा camera के सामने वह भी तो मैंने यही फोन से कुछ वीडियो शूट किया तो मैंने सिर पिश्टिक लगा के है कि how to use guidance be wax तो मैंने उस वीडियो में यह फोन से ही मैंने पीछे चादर था चादर लगा के वीडियो बनाया बैस डाल दिया तो वो वीडियो इतना चलने लगा इतना चलना एक ही वीडियो में बहुत अच्य व्यूज रहा है मतलब एक दिन एक हपते लगा कि यार करना है कुछ तो तब तो मैंने जब चैनल क्रेट किया था 2016 में मेरा फर्स चैनल था शायन दत्त लाइफस्टाइल नम का तो वो चैनल मैंने जब बनाया था इंडिया में बहुत कम लोग था जो हिंदी में कॉंटेन करता था कुछी गिने चुने यूटूबर जो या इसी कॉंट्ट मतलब फैसाने बल स्टाइलिंग लाइफस्टेंग ग्रूमिंग में हिंदी में कॉंटेन बना था होगा तो मैंने किया तो करने के बाद कुछ वीडियो और भी मैंने डाला तो वीडियो चैनल पर चैनल पर अच्छा नॉलेज भी है क्यूंकि मैंने 800-800-900 तक सब्स्क्राइब एक महिने में हो गया तो मैंने सचा यार यह तो बहुत अच्छा चीज है मतलब मुझे मजा लग रहा था कि यह सब बनाने में मुझे यह सब के बारे में अच्छा नॉलेज भी है क्यूंकि मैंने फैसान डिजाइनिंग और डिप्लॉमा भी किया है तो मुझे यह सब चीजे पसंद था एंड तो मैंने यह सब करने लगा तो करते-करते मेरा चैनल जो था वो चैनल इन बात टर्मिनेट हो गया विदाउट एनी रिजन फट से मैंने खोला देखा चैनल गाए तो एक 900 तक सब्सक्राइबर था वो चैनल डिलीट हो गया तो कि योटुब में वीडियो डालने के लिए लाइसेंस के जरूर देखा है तो इसलिए साथ यूटुब मुझ को टर्मिनेट कर रहा है बार बार तो मैंने आए नहीं करते ठीक है तो यूटूब नहीं करूंगा कुछ भी तो मेरे ब्रदर ने कुछ सर्च किया उसको इंटेन मेरे ब्रुदर ने मैंने फिर से चैनल बनाया मैंने फिर से लाय soc i मतारे 2017 के पूर्ष सब्सक्राइब कर दो番द हो बारबर वीडियोा दालता हो कुछ भी करके तो भी चैनल जो ठर्मिन हो जाता यह यह बहुत बुड़ा लगता था बट मुझे जीर्द भी था कि मुझे कुछ करना है YouTube पही तो मैंने फिल से चैनल भी टर्मिनट हो गया हो गया थीन चैनल में तर्मिनेट उसके बाद फिर से मैंने न्यू एकाउंट बनाया न्यू सब कुछ किया सब कुछ करके चैनल बनाया शायान बीशायन डबल जीरो सिक्स चैनल का नाम था बीशायन डबल जीरो सिक्स उस चैनल पे भी वीडियो डाला दस बाड़ा वीडियो डाल दिया न्यू बन आके एन कुटाना वीडियो भी डाला तो वो चैनल जो था देर दो महिने बाद वो चैनल पर था 1500 सब्सक्राइबर तो फंद्रह तो सब्सक्राइबर था वो चैनल भी 10 निट कर दें यूट्यूब पर तो मेरा कि आयार का टाइम पास के लिए मैं दूसरे काम भी करता था क्योंकि मैंने पहले वीडियो में बताया था कि मेरा पापा 2010 में उसका डेथ हो गया उनका तो मैंने कुछ प्रिशर था मेरे उपर मेरे घरबालों का उतना प्रिशर नहीं था बट मेरे ब्रदर का ब्रदर मेरे जो वीडियो डालने लगा एंड कुछ काम करता था उससे मेरा खुद का पॉकर में यह वो चल जाता था काम आर पांच टैनल मेरे डीट हो चुका था तो मैंने सचा यार मैं अभी नहीं करूंगा क्योंकि यूटूब ऐसे डिलीट करता था था कितने बड़ करोगा चार पांच तो तु क्यों नहीं करेगा तु कर अच्छे से एंड तुछ को अच्छा जो है मिलेगा तो मैंने स्चाए यार कुछ मेरे जो मसलब आई पी अड्रेस है मेरा मोबायल मेरा लैक्टॉप जो भी है इसमें कुछ प्रॉबलम है यह आईपी अड्रेस था है यह यूटूब ने बनाके डालता था यूटूब पे तो मैंने उन लोग से कॉंट्रेक्ट किया तो उसका वही यूटूब एकाउंट से मैंने एक मेरा चैनल क्रेट किया जो अभी यह चल रहा है सायान तो यह चैनल उसका मोबाईल से मैंने क्रेट किया उसका नाम है कोशीक तो वह मुझे बहुत ही हिल्प करता है तो उसके मोबाईल से मैंने बनाया मेरा चैनल लगा क्यूंकि मेरा सब्सक्राइबर्स पहले से था और वह लोग मुझे फेस्बूक पर फॉलो करते था तो वह चैनल अच्छे से ग्रो हो जाता था तो उसका अभी 800 सब्सक्राइबर हो गया एक महिने में तो वह चैनल भी YouTube ने टर्मिनेट कर दिया तो मुझे लगा यार मेरा मतलब क्या बोलू मुझको मैं जहां से भी चैनल करता है योट्यूब तो मुझे लगा कि यार अब नहीं होगा क्यूंकि मैंने पहले जो चार चैनल इट हुआ उसका भी मैंने यूटुब को बहुत बार एपल किया में कुछ रिपलाई नहीं आता है मतलब जो रैंड़म रिपलाई आ जाता है आटमेटीक वही रिपलाई आता है वो लोग खुछ करते जो भी होगा देखा जाएगा तो मैंने अपिल कर दिया तो क्या हुआ इस बार यूटूब ने सुन ली यूटूब में यूटूब ने जो है मेरा चैनल मुझको वापस कर दिया क्योंकि उनलोगों ने चेक किया और देगा कि मेरे चैनल में कुछ भी मतलब भायलेशन व हो गया था तो चैनल जब हो गया फिर से आ गया तो मैंने अब जब चैनल आ गया है तो अब डिलीट नहीं होगा अब कुछ भी करके मुझे आगे बढ़ना है तो ऐसे चैनल डिलीट होते होते मेरा एक साल जो है बढ़वाद हो गया तो यह जो चैनल है यह चैनल जो है एक स कुछ पैसे खट्टा किया और मेरे ब्रदर ने मुझको कुछ पैसा दिया, मैंने ये क्रिदा तो क्रिदा तो कैमरे से अच्छे वीडियो रेकॉर्ड भी करने लगा कुछ माइक खरीदा पर लोगों को रिवीव करता हूआँ कैसे करना है कैसे मतलब अच्छे से अप घर में ससटे में कर सकते हो मैं अब लोगों को बता था हूँ मेरा में मोटीफ यह है कि आप salon में जाके ज्यादा खर्चा करके क्यों करना है क्योंकि वह product अप घड़ा करके बहुत ही सच्छते में कर सकते हो तो सेलून पे खुद जाके खुद को लुटाने का जरूरा थे तो यही मेरा मोटीव है तो इसलिए मैं वीडियो डालता हूँ यह करने में मुझे मज़ा आता है तो वही मैं करता हूँ तो गाईस आपको भी तो इस यह वीडियो मैंने इसलिए बना क्योंकि मैं बहुत ही स्ट्रगल करके यूट्यूब चैनल बनाया है और जो यूट्यूबर्स है यूट्यूब में आप लोग देखोगे तो लाइफस्टाइल व्लॉगिंग के जो यूट्यूबर्स है वो लोग मतलब अच्छे बड़े सहर में रहे कर खुद को किया है मतलब मेरा जो दोस्त है मेरा उन लोग यह तक भी नहीं पता है कि हार वैक्स क्या होता है यह यूज करता यह अट यह सब नहीं पता है मैंने इंटरनेट पर देख देखकर बहूत कुछ किया है और मुझे यह चोटे साइड में रहे करी बहुत कुछ करना हैं बहुत आगे जाना ह और बहुत कुछ करना है बस तो यह अप लोग इस सपोर्ट की बहुत ज़र जरूर थे आप लोग मुझे बहुत सपोर्ट करते हो एंड नेगेटिव कॉमन्ट तो सब के उपर आता है अब जिने भी अच्छा करो कि नेगेटिव कॉमन्ट करने वाला कि कमी नहीं है वह नेगे अच्छा मतलब अच्छा जो है सब गियर्स खरीद लोगा अच्छा लाइटिंग अच्छा सेट आप खरीद के वीडियो बना रहा है बट नॉलेच कुछ भी नहीं है व्यूज भी नहीं आता है लोग देखता भी नहीं फिर पिर सिर्फ जो है महेंगा कैमरा खरीद के सामने कोल रहा है तो बस से कुछ नहीं होता है कि आप कितना वहीं महेंगा कैमरा खरीद आपको क्श़ नॉलेच होना चाहिए आपको जो है सारे जमुञान चीजसे बताना चाहिए आपको इसकुछपी करना आता है बस आपके पर ऐपना पोन उठाईए वीडियो फूट आपका चैनल भी ग्रोथ होगा बस गाइस मुझे यही करना था कि अच्छा कैमरा में मेरा ख़र इतना से कुछ नहीं होता है आपका पैस टैलेंट है तो आप छोटे मोबाइल से स्टार्ट कर सकते हो कुछ भी बैगडाउंड जैसा भी हो कुछ भी हो तो मेरे आप पहले कुछ भी करना चाहते हो तो बस कुछ भी पैसे करने के लिए पैसे की जरूरत नहीं होता है बस पूरा करने के लिए जो कुछ भी ष्टेयप लेना है बस टैप लेजिए और अपने ड्रीम को लेंग बहुत ही मतलब ऐसे जगह के ऐसे फैमिली क्या उलब किसी भी फैमिली से बिलॉंग करती हो तो कैसा हूँ तो सारे 4 लाक सब्सक्राइबर से तो वह ज्यादा नहीं है तो मैं और भी आगे जाना चाहता हूँ तो आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़रौत है यार प्लीज सपोर्ट कीजिए प्लीज मुझे इन्सटा पर पॉलो कीजिए कुछ भी बात है तो डियम्स कीजिए तो ग एक लाक पर जो मजा था कि यह प्ले बटन मिला यह तो चाहर लाक पर भी नहीं है तो यह अच्छा लगता है कि जब यूट्यूब ने खुद ऐसे जबस ट्रॉफिए बहुत ही अच्छा बात है तो यह है तो कुछ भी करना यह तो ज़ज्श टेप लीजए करिए एंड एक तो यही था तो आज के दिन मैं यह बताया क्योंकि आज जो है 13th June 2018 आज मेरा birthday है इसलिए मैंने यह बताना सही समझा तो आप लोगों को मैंने बताया तो बस यही है तो गैस तो गैस तो गैस मिल दे नई शुटर बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइ मैं दो हैंसे प्रीव ऑैस इसलिए थ だbug सुटिवगों सुटर रहे कीm Otherwise सचेशचे के बताया मैंई पर्दाबबाइबाइबश म सझापप्रेबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबादा च stor Sak Ole Church